हेलो एवरीवन, आज के इस सेशन में हम class 8 science के fifteenth chapter some natural phenomena का एक और नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं, and that is why a charged object attracts an uncharged object. Previous session में हमने बात करी थी टाइप्स ऑफ चार्जेस टॉपिक के ऊपर और चार्जेस के बीच में इंटरेक्शंस कैसे होते हैं वो भी हमने समझा था। तो वो पूरी कहानी थी अपने प्रीवियस सेशन की और आज के इस सेशन में हम बात करेंगे एक नए टॉपिक के ऊपर। सो आई होप सेशन का जो टारगेट है वो सभी को है एकदम क्लियर। तो एक काम करते हैं, फटाफट से सेशन को भी हम कर लेते हैं start. So this is Vibhuti Khare, welcome to Magnet Brains, जहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। यानी कि Magnet Brains में आपको दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद किसी भी तरह का पेमेंट करने की या पैकेज परचेज करने की रिक्वायरमेंट बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि Magnet Brains आप सब तक पहुंचा रहा है क्वालिटी एजुकेशन बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसी अच्छी बात से हम स्टार्ट कर लेते हैं आज का हमारा ये सेशन, जहाँ पे हम बात करेंगे एक नए टॉपिक के ऊपर। आज हम सीखेंगे कि एग्जैक्टली कैसे एक Charged Object एक Uncharged Object को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। एनीवेज, तो प्रीवियस सेशंस में हमने बात करी थी कि भाई चार्जेस जो हैं वो दो टाइप्स के होते हैं, एक है हमारे पास पॉजिटिव चार्ज और दूसरा है हमारे पास नेगेटिव चार्ज। जो लाइक चार्जेस हैं अगर हम उनको एक दूसरे के सामने लेकर के आएंगे तो डेफिनेटली उनके बीच में रिपल्शन लगेगा, यानी कि positive positive repulsion, negative negative charge repulsion. लेकिन अगर हम अनलाइक चार्जेस को या ऑपोजिट चार्जेस को एक दूसरे के आमने सामने लेकर के आते हैं तो डेफिनेटली उनके बीच में क्या होता है, अट्रैक्शन होता है। यानी कि पॉजिटिव नेगेटिव क्या होगा, डेफिनेटली अट्रैक्शन ही होगा। तो लाइक चार्जेस क्या करते हैं, रिपल करते हैं, और अनलाइक चार्जेस या ऑपोजिट चार्जेस क्या करते हैं, अट्रैक्ट करते हैं। इस चीज़ को समझने के लिए हमने तीन एक्टिविटीज़ भी परफॉर्म करके देखी थी। फर्स्ट एक्टिविटी में हमने दो बलून्स लिए थे, दोनों में ही हमने हवा भरी थी। हवा भरने के बाद दोनों ही बलून्स को हमने क्या किया था, अलग-अलग धागे से, थ्रेड से बांध दिया था, और बांधने के बाद हमने दोनों ही बलून्स को, आप बोल सकते हो कि एक सर्टेन गैप पर, एक सर्टेन गैप पर दीवार से हमने कुछ इस तरीके से उनको टांग दिया था, हैंग कर दिया था, है ना। ये एक बलून है, ये दूसरा बलून है, दोनों में ही हमने हवा भरी है, दोनों ही बलून्स को हमने एक थ्रेड से बांधा है। बांधने के बाद इनके बीच में हमने एक डिस्टेंस जो है ना फिक्स किया, और इस फिक्स्ड डिस्टेंस पर दोनों ही बलून्स को सेपरेटली क्या कर दिया है, दीवार पे टांग दिया है। अब क्या करा था हमने कि दोनों ही बलून्स को हमने वुलन क्लॉथ के साथ, यानी कि ऊनी कपड़े के साथ रब किया था। इसको भी रब किया था और इसको भी रब किया था, ठीक है। रबिंग से क्या हुआ, ऑब्वियस सी बात है, अभी तक हमने इस चैप्टर में इतनी सारी चीज़ें पढ़ ली हैं तो हमें ये चीज़ तो बिल्कुल क्लियर है कि रबिंग से क्या होगा, फ्रिक्शन प्रोड्यूस होगा और इस फ्रिक्शन के कारण ही क्या होने वाला है, ऑब्जेक्ट के ऊपर चार्जेस डेवलप होने वाले हैं। तो इनिशियली दोनों ही जो हमारे बलून्स थे वो कैसे थे, अनचार्ज थे, यानी कि ना इसके ऊपर कोई चार्ज था ना इस वाले बलून के ऊपर कोई चार्ज था। हुआ क्या कि जैसे ही आपने इन दोनों ही बलून्स को ऊनी कपड़े के साथ रब किया, फ्रिक्शन प्रोड्यूस हुआ और इस फ्रिक्शन के कारण दोनों ही बलून्स के ऊपर क्या हो आ चुके हैं, नेगेटिव चार्जेस आ चुके हैं। इसके ऊपर भी नेगेटिव चार्ज और इसके ऊपर भी नेगेटिव चार्ज। अब होगा क्या, जैसे ही हम दोनों ही बलून्स को कपड़े से रब करने के बाद में ऐसे रिलीज़ करेंगे, रिलीज़ करने के बाद में हमने ये एक्सपेक्ट किया था कि शायद जिस डिस्टेंस पे हमने दोनों बलून्स को टांग करके रखा है वो डिस्टेंस कैसा रहे, मेंटेन्ड रहे, या ये भी हो सकता है कि दोनों बलून्स क्या हो जाए, पास पास आ जाएं, यानी कि डिस्टेंस उनके बीच का कम हो जाए। लेकिन हुआ क्या, इसका ऑपोजिट ही। जैसे ही हमने दोनों ही बलून्स को रिलीज़ किया, दोनों के बीच में क्या हो गया, रिपल्शन हो गया। और ऐसा रिपल्शन हुआ कि दोनों बलून्स क्या करने लगे, एक दूसरे से दूर दूर भागने लग गए। दोनों क्या करने लगे, एक दूसरे से दूर दूर भागने लग गए, यानी कि उनके बीच में ऑलरेडी हमने एक डिस्टेंस बना करके रखा था, डिस्टेंस बना करके ही हमने दोनों बलून्स को टांगा था। लेकिन जब हमने इन दोनों ही बलून्स को वुलन कपड़े के साथ क्या किया, रब करके फिर से रिलीज़ किया, तो दोनों बलून्स क्या करने लगे, एक दूसरे से ऐसे दूर दूर भागे कि उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो और बढ़ गया। तो यहाँ पे हमने कंक्लूजन ये निकाला था कि भाई जो नेगेटिव चार्जेस हैं वो क्या कर रहे हैं, आपस में रिपल्शन कर रहे हैं, रिपल कर रहे हैं। ना इसका नेगेटिव चार्ज इसको अच्छा लग रहा है, ना इस वाले बलून का नेगेटिव चार्ज इस वाले बलून को अच्छा लग रहा है। तो नेगेटिव चार्जेस क्या करते हैं, डेफिनेटली रिपल करते हैं। इसके बाद में हमने एक एग्जाम्पल लिया था जिसमें कि मतलब एक एक्टिविटी का एग्जाम्पल हमने लिया था जिसमें कि हमने दो रिफिल्स ली थी, दो हमने यूज्ड रिफिल्स ली थी। ग्लास लिया था, उसमें हमने पानी डाला था और इसके बाद में एक रिफिल हमने ली, उसको हमने क्या किया था, पॉलीथिन से रब किया था, ठीक है। तो हुआ क्या, रब करने से जो रिफिल है उसके ऊपर एक पॉजिटिव चार्ज आ गया। अब इस पॉजिटिवली चार्ज रिफिल को हमने पानी में ग्लास के अंदर डाल दिया। अब हम दूसरी यूज्ड रिफिल लेकर के आए हैं, ऑब्वियसली बात है रिफिल्स किसकी बनी होती है, प्लास्टिक की बनी होती है। तो दूसरी वाली रिफिल को भी हमने क्या करा, सेम पॉलीथिन से ही क्या करा, रब किया। रब करने के बाद में क्या हुआ, उसके ऊपर भी पॉजिटिव चार्ज आ गया। तो दोनों ही रिफिल्स के ऊपर क्या आ चुका है, पॉजिटिव चार्ज आ चुका है। तो जैसे ही अब हम दूसरी वाली यूज्ड रिफिल पहली वाली रिफिल के पास जो कि हमने you know glass में डाली हुई थी, जब हम पहली वाली रिफिल सॉरी जब हम दूसरी वाली रिफिल को पहली वाली रिफिल के पास लेकर के आए तो हमने देखा जो पहली वाली रिफिल है ना वो अपनी जगह से ऐसे डिस्प्लेस हो गई। रिफिल ऐसे पड़ी थी, जैसे ही दूसरी रिफिल आई उसके पास तो रिफिल क्या हो गई, ऐसे डिस्प्लेस हो गई। डिस्प्लेस क्यों हुई, क्योंकि दोनों ही रिफिल्स के ऊपर सेम चार्जेस थे। पहली वाली रिफिल के ऊपर भी पॉजिटिव चार्ज और दूसरी वाली रिफिल के ऊपर भी क्या, पॉजिटिव चार्ज। तो यहाँ से हमने कंक्लूजन ये निकाला था कि भाई दोनों ही जो पॉजिटिव मतलब दोनों ही रिफिल्स के ऊपर जो पॉजिटिव चार्जेस हैं वो क्या कर रहे हैं, रिपल कर रहे हैं, यानी कि जो लाइक चार्जेस है वो डेफिनेटली क्या करते हैं, रिपल ही करते हैं, चाहे वो नेगेटिव चार्जेस हो जो कि बलून्स के ऊपर थे, फिर वो चाहे पॉजिटिव चार्जेस हो जो कि कहाँ थे, दोनों ही रिफिल्स पे थे। हटाओ इसको। फिर इसके बाद में हमने देखा था कि हमारे पास क्या है, एक सेम हमारे पास एक ग्लास है, उसमें पानी हमने भरा हुआ था, एक हम रिफिल लेकर के आए, उसको हमने फिर से क्या किया है, पॉलीथिन के साथ में रब किया है। तो रिफिल के पास क्या आ चुका है, पॉजिटिव चार्ज आ चुका है और इस पॉजिटिवली चार्ज रिफिल को हमने पानी में ग्लास में डाल दिया। फिर इसके बाद में हम एक बलून लेकर के आए हैं और बलून को हमने क्या करा है, वुलन क्लॉथ से रब किया है। रब करने के कारण क्या हुआ, बलून के ऊपर एक नेगेटिव चार्ज आ गया। अब इस नेगेटिवली चार्ज बलून को जब हम रिफिल के पास लेकर के आए तो इस बार रिफिल ने कुछ अलग ही तरीके से बिहेव किया। पहले जब हम एक रिफिल के पास दूसरी रिफिल लेकर के आ रहे थे तो पहली वाली रिफिल क्या कर रही थी, ऐसे नाराज़ होकर के दूर जा रही थी। लेकिन इस बार जब हम चार्ज रिफिल के पास एक चार्ज बलून लेकर के आए हैं तो रिफिल के बिहेवियर में फ़र्क था। फ़र्क क्या था कि इस बार जो रिफिल है वो क्या कर रही थी, अट्रैक्ट होकर के बलून की तरफ ही जा रही थी। क्यों? क्योंकि बलून और रिफिल दोनों के बीच में, या आप बोल सकते हो कि दोनों के ही ऊपर जो चार्जेस थे वो कैसे थे, ऑपोजिट थे। बलून के पास नेगेटिव चार्ज था, रिफिल के पास पॉजिटिव चार्ज था, तो पॉजिटिव और नेगेटिव चार्जेस क्या करने लगे, अट्रैक्ट करने लगे, जिसके कारण आप बोल सकते हो कि उनके बीच में क्या हुआ, एक अट्रैक्टिव फोर्स लग गया और इसी अट्रैक्टिव फोर्स के चलते जो रिफिल है वो अपनी जगह से डिस्प्लेस हो गई और कहाँ आ गई डिस्प्लेस, कहाँ आ गई डिस्प्लेस होकर के बलून के पास ही आ गई। पहले जो रिफिल डिस्प्लेस हो रही थी उस डिस्प्लेसमेंट में रिफिल दूसरी वाली रिफिल से दूर जा रही थी। इस बार जो रिफिल का डिस्प्लेसमेंट हुआ है वो ऐसा हुआ है कि रिफिल डिस्प्लेस होकर के बलून के पास ही जा रही है। तो यहाँ पे क्या हुआ, जो ऑपोजिट चार्जेस हैं, जो आप बोल सकते हो कि अनलाइक चार्जेस हैं, उनके बीच में आपको एक अट्रैक्टिव फोर्स, एक अट्रैक्शन आपको यहाँ पे रियलाइज हुआ। इतना क्लियर है? तो ये पूरी तीनों हमने जो एक्टिविटीज़ परफॉर्म करी थी अपने प्रीवियस सेशन में, उन एक्टिविटीज़ को हमने डिस्कस किया। अब इन एक्टिविटीज़ को हमने रिवाइज करके you know discuss क्यों किया है, वो इसीलिए क्योंकि मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि अभी तक हम जो भी इंटरेक्शंस देखते हुए आए हैं वो किसके बीच में है, दो चार्ज्ड ऑब्जेक्ट्स के बीच में है। भाई दोनों ही बलून्स कैसे थे, चार्ज्ड थे। दोनों ही रिफिल्स कैसी थी, चार्ज्ड थी। इसके अलावा बलून और रिफिल जो हमने तीसरी एक्टिविटी डिस्कस करी है अभी अभी, उन दोनों में ही जो बलून्स और जो बलून और जो रिफिल थी दोनों ही कैसे थे, चार्ज्ड थे। तो अभी तक हमने जो भी इंटरेक्शंस देखे हैं ऑब्जेक्ट्स के बीच में, तो वो इंटरेक्शंस कैसे थे, दो चार्ज्ड ऑब्जेक्ट्स के बीच में इंटरेक्शंस थे। अब हम बात करेंगे दो ऑब्जेक्ट्स के इंटरेक्शन की, जिसमें कि एक ऑब्जेक्ट कैसा होगा चार्ज्ड और दूसरा कैसा होगा अनचार्ज्ड।
देखो यहाँ पे क्या लिखा जा रहा है कि A charged object attracts an uncharged object by producing opposite charges in the nearer end of the uncharged object by electric induction. क्या बोला गया है यहाँ पे कि एक Charged Object क्या करता है, एक Uncharged Object को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। कैसे? By producing opposite charges in the nearer end of the uncharged object by electric induction. देखो ऐसा है, जिस ऑब्जेक्ट के ऊपर चार्ज है उसकी तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन जिस ऑब्जेक्ट के ऊपर चार्ज नहीं है वो Uncharged Object भी क्या कर रहा है, Charged Object की तरफ अट्रैक्ट हो रहा है। ऐसा क्यों? Uncharged Object जो था उसको तो हमने जाकर के चार्ज किया ही नहीं था, हमने तो एक ऑब्जेक्ट को चार्ज किया था लेकिन दूसरे वाले को तो चार्ज किया ही नहीं था। लेकिन फिर वो कैसे Uncharged Object पहले वाले Charged Object के पास अट्रैक्ट होकर के जा रहा है? तो ये पूरा किसका काम होता है, किया धरा किसका होता है, Charged Object का ही होता है। क्यों? क्योंकि ये Charged Object क्या करता है, Uncharged जो ऑब्जेक्ट है उसके नियरर एंड पर ऑपोजिट चार्जेस प्रोड्यूस कर देता है। आई बात समझ में? जो एक Charged Object है ना वो दूसरे Uncharged Object के नियरर एंड, नियरर एंड का मतलब क्या है, वो वाला एंड Uncharged Object का जो कि कहाँ है, Charged Object की तरफ है। आई बात समझ में? तो एक Charged Object क्या कर रहा है, Uncharged Object के ऊपर ऑपोजिट चार्जेस प्रोड्यूस करवा पा, करवा रहा है। कहाँ? उसके नियरर एंड पर, यानी कि वो वाले एंड पर जहां पे जिसके सामने क्या है, एक Charged Object है। कैसे? तो बाय इलेक्ट्रिक इंडक्शन। मैं आपको बताऊं, इलेक्ट्रिक इंडक्शन मैं आपको पहले ही पढ़ा चुकी हूं, लेकिन एक अलग सा you know topic है इलेक्ट्रिक इंडक्शन का, एक अलग सा टॉपिक है कि भाई आखिर कैसे Charged Object एक Uncharged Object को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है। तो इसीलिए एक अलग से you know session में हमने इस टॉपिक को कवर किया है और अलग से मैं आपको एक बार फिर से वो चीज़ एक्सप्लेन करने वाली हूँ, वरना तो मैं आपको ऑलरेडी प्रीवियस सेशंस में ये बात अच्छी तरीके से एक्सप्लेन कर सक, कर चुकी हूँ कि भाई कैसे एक Charged Object एक Uncharged Object को अट्रैक्ट करता है। अगर अ, यकीन ना हो रहा हो तो याद करना, मैंने आपको बताया था कि एक जो बलून है वो बलून दीवार पर जाकर के कैसे चिपकता है, ये समझाया ना मैंने आपको। तो बस उस एग्जाम्पल को आप ध्यान में रखिए और अब जो मैं आपको चीज़ें बताने जा रही हूँ उनको आप समझते जाइए। So as an example we will explain how a charged plastic comb attracts an uncharged pieces of paper. ये जो बेसिक एक्टिविटी है ये हम बहुत पहले से करते आ रहे हैं। चैप्टर की जो हम बोल सकते हैं कि जो शुरुआत थी, जो बिगनिंग थी, वो हमने इसी एक्टिविटी के साथ की थी कि हमारे पास क्या था, एक प्लास्टिक का कोम था और हमारे पास कुछ आ, पेपर के छोटे छोटे टाइनी पीसेस थे, ठीक है। फिर इसके बाद में क्या करा हमने, उस प्लास्टिक कोम को, या प्लास्टिक कोम अगर आपके पास नहीं हो तो प्लास्टिक की आप ऐसी रॉड भी ले सकते हो, ठीक है, प्लास्टिक की आप ऐसी रॉड भी ले सकते हो। तो उस प्लास्टिक कोम और प्लास्टिक रॉड को हम क्या करते हैं, बेसिकली चार्ज करते हैं। सपोज हम बोल रहे हैं कि प्लास्टिक कोम या प्लास्टिक की जो रॉड है उसके ऊपर हमने जो भी चार्ज किया है उस चार्जिंग के हिसाब से उसके ऊपर चार्ज कौन सा आया है, नेगेटिव आया है, ठीक है, चार्ज कौन सा आया है, नेगेटिव आया है। तो ऐसे नेगेटिवली चार्ज्ड प्लास्टिक कोम को जब हम पेपर के पीसेस के ऊपर पकड़ेंगे या आप बोल सकते हो कि ऐसे मूव कराएंगे, तो देखो होगा क्या, ये जितने भी पेपर के पीसेस पड़े हैं ये सब हम बोल रहे हैं कि इस रॉड के ऊपर या कोम के ऊपर अट्रैक्ट करने की कोशिश करेंगे, उसके ऊपर चिपकने की कोशिश करेंगे। और कोशिश क्या, कुछ तो हम बोलेंगे कि पीसेस जाकर के चिपक ही जाएंगे। तो ध्यान रखिएगा, जो हम प्लास्टिक की रॉड ले रहे हैं, जो हम प्लास्टिक का कोम ले रहे हैं, उसके ऊपर चार्ज कौन सा है, नेगेटिव है। So negatively charged plastic comb produces opposite charge या प्रोड्यूसेस ऑपोजिट चार्जेस या positive charges in the top end of paper which is nearer to it by electric induction. अब ये जो हम प्लास्टिक का कोम या प्लास्टिक की रॉड घुमा रहे हैं ना पेपर के पीसेस के ऊपर, ये रॉड या, या ये प्लास्टिक का कोम ये कर क्या रहा है, बेसिकली पेपर के पीसेस का वो वाला एंड जो कि प्लास्टिक की रॉड या कोम के के पास है, नियर है, उस वाले एंड पर, पेपर के पीसेस के एंड पर ऑपोजिट चार्जेस प्रोड्यूस करने वाले हैं। कौन भाई, ये जो आपने प्लास्टिक का, सपोज हम रॉड ही ले रहे हैं, जो आपने प्लास्टिक का रॉड लिया है, जो कोम लिया है आपने, ये क्या करेगा, पेपर के पीसेस के वो वाले एंड जो कि उस कोम्ब के पास है, उस एंड के ऊपर, उस एंड पर प्लास्टिक का कोम क्या करने वाला है, ऑपोजिट चार्जेस प्रोड्यूस करने वाला है। ऑपोजिट चार्जेस मतलब कौन से, पॉजिटिव चार्जेस। क्यों? क्योंकि कोम के ऊपर अभी अभी बताया मैंने कि कोम के ऊपर कौन सा चार्ज है, नेगेटिव चार्ज है। तो पेपर के पीसेस के नियरर एंड पर कौन से चार्जेस प्रोड्यूस होंगे, ऑपोजिट तो, लेकिन कौन से, पॉजिटिव चार्जेस। कैसे? तो इलेक्ट्रिक इंडक्शन से। This is because negative charge of plastic comb repels the electrons from the top side of paper to its bottom side, leaving the top of paper positively charged. हुआ क्या, देखो आपके पास, अभी मैं एग्जाम्पल के लिए एक ही पेपर का पीस ले रही हूँ, ठीक है ना, इसको थोड़ा सा ऊपर बनाते हैं। ये क्या है, पेपर का एक पीस है जिसमें कि डेफिनेटली आपको कुछ पॉजिटिव चार्ज मिलेंगे, यानी कि पॉजिटिव चार्ज कैरी करने वाले आप बोल सकते हो कि इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे। Similarly negative sorry positive charge carry करने वाले प्रोटॉन्स मिलेंगे और नेगेटिव चार्ज कैरी करने वाले इलेक्ट्रॉन्स मिलेंगे, है ना, क्योंकि पेपर का जो पीस है वो भी किसका बना है, एटम्स का ही बना है। तो एटम्स में क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, प्रोटॉन्स होते हैं। तो इनिशियली जो पेपर के पीसेस हैं जो पेपर का पीस हमने लिया है इसमें जो एटम्स हैं उन एटम्स में इलेक्ट्रॉन्स एंड प्रोटॉन्स का जो नंबर है वो कैसा है, बराबर बराबर है। तो यहाँ पे आप बोल सकते हो कि नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने के बराबर है, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स के बराबर है। यानी कि ये जो हमने पेपर का पीस लिया है ये कैसा है, ये है न्यूट्रल, इलेक्ट्रिकली न्यूट्रल स्टेट में ये है, इसके ऊपर अभी कोई भी चार्ज नहीं है। अब क्या हुआ, हमें कोम लेकर के आए हैं, हमें कोम लेकर के आए हैं, ये हमने बना दिया क्या हमारा ये कोम, ये बन गया हमारा कोम, ठीक है। अब इस कोम के ऊपर हम बोल रहे हैं कि बहुत सारे क्या हैं, नेगेटिव चार्जेस हैं। तो एक काम करते हैं, नेगेटिव चार्जेस हम बना देते हैं, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव, ये नेगेटिव, है ना। तो कुल मिलाकर के ये सारे नेगेटिव चार्जेस आ चुके हैं। अब होगा क्या कि कोम के ऊपर जो नेगेटिव चार्ज होगा वो क्या करेगा, पेपर के पीस पर आप बोल सकते हो कि जो भी नेगेटिव चार्ज होगा उसको वो रिपल करेगा। वही मैंने आपको बताया ना कि जो ऑपोजिट चार्जेस हैं, सॉरी जो लाइक चार्जेस हैं वो क्या करते हैं, रिपल करते हैं। तो कोम के ऊपर भी नेगेटिव चार्ज और पेपर के पीस में आप बोल सकते हो कि नेगेटिव चार्ज भी है, पॉजिटिव चार्ज भी है। फ़र्क यह है कि नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज दोनों ही कैसे हैं, बराबर बराबर है। इसीलिए जो पेपर का पीस है वो कैसा है, न्यूट्रल है। न्यूट्रल का मतलब क्या है कि अभी पेपर के पीस के ऊपर कोई भी चार्ज नहीं है। तो यहाँ पे क्या होगा, जैसे ही हम कोम को पेपर के पीस के पास लेकर के आएंगे, कोम के ऊपर जो भी नेगेटिव चार्ज होगा वो नेगेटिव चार्ज क्या करेगा कि पेपर के पीस के ऊपर जो नेगेटिव चार्ज कैरी करने वाले इलेक्ट्रॉन्स है ना, उन नेगेटिव चार्जेस को रिपल करने लगेगा कि भाई नेगेटिव चार्ज यहाँ पे आया है कोम का, तो ये नेगेटिव चार्ज क्या करेगा, पेपर के पीस में जो नेगेटिव चार्ज करने वाले इलेक्ट्रॉन्स है ना, उन नेगेटिवली चार्ज कैरी करने वाले इलेक्ट्रॉन्स को वो दूर कर देगा। कैसे दूर कर देगा भाई, सीधी सी बात है ना, पेपर के पीसेस ने डिसाइड, मतलब पेपर का जो हमने पीस लिया है उसमें जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनके ऊपर नेगेटिव चार्ज है। जैसे ही उनको पता चलेगा कि अरे भाई इस पेपर के पीस के पास तो कौन आ रहा है, कोम आ रहा है, आने दो, क्या दिक्कत है, लेकिन कोम के ऊपर तो नेगेटिव चार्ज है। अब इलेक्ट्रॉन्स घबरा जाएंगे कि अरे यार हमारे ऊपर तो खुद ही नेगेटिव चार्ज है, ऊपर से जो कंघी आ रही है उसके ऊपर भी नेगेटिव चार्ज बना हुआ है, क्या करेंगे हम, तो दूर भाग जाएंगे। दूर कैसे भाग जाएंगे, तो ये सरफेस की कहानी थी, तो जो भी नेगेटिव चार्ज कैरी करने वाले इलेक्ट्रॉन्स होंगे ना, वो हम बोल रहे हैं कि नीचे की तरफ, नीचे की तरफ क्या हो जाएंगे, आकर के सेटल हो जाएंगे, नीचे की तरफ आकर के सेटल हो जाएंगे। इनिशियली जो नेगेटिव चार्ज करने वाले इलेक्ट्रॉन्स थे वो पेपर के पीस के सरफेस पे भी थे, लेकिन जैसे ही सरफेस के कांटेक्ट में कौन आया, नेगेटिवली चार्ज्ड कोम आया, इलेक्ट्रॉन्स को लगा कि अरे यार ये तो ऑपोजिट चार्ज, मतलब ये तो सेम चार्ज वाला you know कोम आ गया है, इलेक्ट्रॉन हमारे ऊपर खुद के ऊपर क्या है, नेगेटिव चार्ज है, इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर जो कोम आया उसके ऊपर भी नेगेटिव चार्ज है, क्या करेंगे हम लोग, नेगेटिव चार्जेस इतने सारे इकट्ठे होकर के, तो सभी के सभी जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे नेगेटिव चार्ज कैरी करने वाले वो नीचे जाकर के बॉटम में जाकर के सेटल हो जाएंगे, जिसके कारण ऊपर कौन रह जाएगा, ऊपर रह जाएंगे पॉजिटिव चार्ज कैरी करने वाले प्रोटॉन्स। याद आया? ये मैंने आपको कब बताया था? जब मैं आपको ये समझाने की कोशिश कर रही थी कि भाई देखो कुछ इस तरीके से जो आ, बलून है वो दीवार पे जाकर के चिपकता है कि दीवार के अंदर प्रोटॉन्स भी हैं और इलेक्ट्रॉन्स भी हैं। जैसे ही नेगेटिवली चार्ज बलून आएगा, दीवार के प्रोटॉन्स को क्या हो जाएगी, एक्साइटमेंट हो जाएगी कि अरे यार बाहर तो negatively charge oppositely charge balloon आया है, चलो जाकर के उसको इकट्ठा होकर के देखते हैं। तो जिस साइड में, दीवार के जिस साइड में नेगेटिवली चार्ज बलून आता है उसी साइड में जो प्रोटॉन्स है वो आकर के एक्यूमुलेट हो जाते हैं। लेकिन उल्टा कौन होता है, उल्टा कौन आ, काम कौन करता है, इलेक्ट्रॉन्स। जैसे इलेक्ट्रॉन्स देखेंगे कि अरे यार बलून आया है, उसके ऊपर भी नेगेटिव चार्ज, हमारे ऊपर भी नेगेटिव चार्ज, हमें क्या करना है बलून के नेगेटिव चार्ज से, हम तो दूर भागेंगे। तो बल, जो दीवार के जितने भी नेगेटिव चार्जेस होंगे, यानी कि दीवार के जितने भी you know electrons होंगे, वो इलेक्ट्रॉन्स जो हैं दीवार से दूर भाग जाएंगे, दीवार के उस साइड से दूर भाग जाएंगे जहां पे बलून आया है। भाई सीधी सी बात है ना, अगर दीवार आपकी ये है, बलून आपका यहाँ आया है, तो दीवार की जिस साइड की तरफ नेगेटिवली चार्ज बलून आया है उस साइड से दूर भागेंगे कौन, इलेक्ट्रॉन्स, और दूर भागते हुए कहाँ आ जाएंगे, दीवार की दूसरी साइड पे आ जाएंगे। क्यों आ जाएंगे दूसरी साइड पे? क्योंकि इस साइड पे तो कोई बलून है ही नहीं, कोई ऑपोजिट चार्ज है ही नहीं, यहाँ है opposite charge, sorry opposite charge नहीं, सेम चार्ज है ना, यहाँ है क्या, सेम चार्ज। तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि सेम चार्ज है जिसके कारण जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो इस वाली साइड से दूर भागेंगे और दूसरी साइड में पहुंच जाएंगे। अब आया समझ में? इसीलिए मैंने बोला था कि नाम बहुत भारी है इसका, क्या, इलेक्ट्रिक इंडक्शन। लेकिन इलेक्ट्रिक इंडक्शन मैं आपको ऑलरेडी बहुत ही पहले इसी चैप्टर में प्रीवियस सेशंस में समझा चुकी हूँ कि कैसे बलून जो है ना जाकर के दीवार पे चिपक जाता है। तो यहाँ पे हुआ क्या, देखो कि this is because negative charge of the plastic comb repels the electrons from the top side of the paper to its bottom side. Paper के पीस के टॉप साइड पे जो भी इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट थे उन इलेक्ट्रॉन्स को कोम का जो नेगेटिव चार्ज है वो क्या कर देगा, रिपल कर देगा। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स के ऊपर तो खुद ही नेगेटिव चार्ज है। तो नेगेटिव चार्ज वाले इलेक्ट्रॉन्स और कोम के ऊपर जो नेगेटिव चार्जेस हैं उनके बीच में क्या होगा, रिपल्शन होगा, जिसके कारण पेपर के पीस के you know top पे जो इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होंगे अब वो कहाँ आ जाएंगे, उसके बॉटम साइड में आ जाएंगे और नीचे जाकर के क्या हो जाएंगे, कुछ इस तरीके से सेटल हो जाएंगे। Leaving the top of paper positively charge. अब खुद ही बताओ, पेपर के टॉप से अगर इलेक्ट्रॉन्स चले गए हैं तो पेपर के टॉप पे बचा कौन, पॉजिटिव चार्ज। इसका मतलब क्या कि पेपर के पीस का जो टॉप सरफेस है वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है।
अगर इनिशियली आप बोल सकते हो कि इलेक्ट्रॉन्स भी पेपर के टॉप सरफेस पे प्रेजेंट थे, लेकिन क्योंकि नेगेटिवली चार्ज कोम आ गया तो सभी सभी इलेक्ट्रॉन्स रिपल करके कहाँ आ गए हैं, पेपर के पीस के बॉटम में आ गए हैं। और टॉप पे किसे छोड़ दिया है, प्रोटॉन्स को छोड़ दिया, जिसके कारण जो पेपर का टॉप होगा वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिवली चार्ज हो जाएगा। The plastic comb has negative charge and the top of paper has now positive charge. तो प्लास्टिक कोम के ऊपर तो था ही नेगेटिव चार्ज, और पेपर के पीस के जो यू नो टॉप है उसके ऊपर भी क्या आ चुका है, एक पॉजिटिव चार्ज आ चुका है। क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन्स तो मैदान छोड़ करके भाग गए, उनको जैसे ही दिखाई दिया कि अरे नेगेटिव चार्ज, नेगेटिवली चार्ज कोम आया है, नेगेटिव चार्ज आया है हमारे पास, हम क्या करेंगे पास में आकर के, हम तो दूर भागेंगे। तो मैदान छोड़ करके इलेक्ट्रॉन्स भाग चुके हैं, पेपर के पीस का जो टॉप सरफेस है उसको छोड़ करके इलेक्ट्रॉन्स कहाँ आ चुके हैं, बॉटम में आ चुके हैं। तो ऊपर की तरफ कौन बचा है, केवल टॉप में प्रोटॉन्स ही बचे हैं। इसका मतलब क्या कि पेपर का जो टॉप है वो हो चुका है पॉजिटिवली चार्ज और बॉटम हो गया नेगेटिवली चार्ज। इसके कारण जैसे ही कोम आएगा, जैसे ही आप बोल सकते हो कि कोम आएगा पेपर के पीस के पास, उसके टॉप सरफेस के पास प्रोटॉन्स जाकर के चिपक जाएंगे प्लास्टिक के कोम से। The attraction between opposite charges, negative charges on, sorry, negative charge on plastic comb and positive charge on the top of paper results in the paper being attracted by the plastic comb. Please note that even a positively charged glass rod will attract an uncharged piece of paper by inducing opposite charge, negative charges in the top end of the paper. अब इसकी जगह पे अगर आप एक ग्लास रॉड लेते, प्लास्टिक के कोम या प्लास्टिक की यू नो रॉड के अलावा, उसकी जगह पे आप क्या लेते, एक ग्लास रॉड भी लेते, तो भी इसी तरीके से पेपर के पीसेस के ऊपर क्या होता, चार्जेस का इंडक्शन हो जाता, जिसे हम क्या बोलते हैं भाई, जिसे हम बोलते हैं इलेक्ट्रिक इंडक्शन। यहाँ पे हम क्या क्या रहे हैं, एक Charged Object एक Uncharged Object के ऊपर चार्जेस डेवलप करवा रहा है, जिसे हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रिक इंडक्शन बोलते हैं। एक Charged Object के ऊपर जो भी चार्ज होगा, इधर पॉजिटिव या नेगेटिव, तो वो चार्ज क्या करेगा, दूसरे Uncharged Object के अंदर जो भी यू नो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जो प्रोटॉन्स होंगे, उन दोनों में से फॉर एग्जांपल अगर Charged Object के ऊपर, यहाँ पे तो हमने देखा था कि कोम के ऊपर, कोम के ऊपर नेगेटिव चार्ज है ना, अब हम दूसरा एग्जांपल लेते हैं कि हमारे पास एक ऐसा Charged Object है जिसके ऊपर क्या है, पॉजिटिव चार्ज है। तो जब ये पॉजिटिवली Charged Object किसी दूसरे Uncharged Object के ऊपर आएगा या उसके पास आएगा, तो उस Uncharged Object के अंदर जो प्रोटॉन्स होंगे ना, वो घबरा जाएंगे कि अरे यार कौन आ रहा है हमारे पास, पॉजिटिवली Charged Object आ रहा है, अब हमारे ऊपर तो खुद ही पॉजिटिव चार्ज है, हम क्या करेंगे, हम तो भाग जाएंगे। तो होगा क्या, जो प्रोटॉन्स होंगे Uncharged Object में वो दूर भाग जाएंगे। दूर कहाँ भाग जाएंगे, ऑब्जेक्ट से बाहर नहीं निकल जाएंगे, लेकिन अगर ऑब्जेक्ट के लेकिन अगर ऑब्जेक्ट के इस साइड में क्या आ रहा है, इस साइड में पॉजिटिवली Charged Object आ रहा है, इस साइड से अगर पॉजिटिव चार्जेस आ रहे हैं तो इस ऑब्जेक्ट के जो प्रोटॉन्स होंगे वो कहाँ भाग जाएंगे, ऑपोजिट साइड में भाग जाएंगे, सबके सब ऑपोजिट, अ, साइड में भाग जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे तो ऑलरेडी पॉजिटिव चार्जेस आ रहे हैं ना, तो सभी के सभी ऑब्जेक्ट के जो पॉजिटिव चार्जेस हैं वो दूसरे एंड पे भाग जाएंगे। यहाँ कौन बचाएगा, यहाँ पे आप बोल सकते हो कि सभी के सभी इलेक्ट्रॉन्स रह जाएंगे। तो ये वाला जो एंड होगा ऑब्जेक्ट का वो क्या हो जाएगा, नेगेटिवली चार्ज हो जाएगा, जिसके कारण इनके बीच में एक अट्रैक्शन बन जाएगा और ये ऑब्जेक्ट और ये वाला ऑब्जेक्ट आपस में ज्वाइन हो जाएंगे। आई बात समझ? तो कुछ इस तरीके से इलेक्ट्रिक इंडक्शन होता है और एक Charged Object एक Uncharged Object को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है। तो आज के सेशन के लिए बस इतना ही। अब हम मिलेंगे कहाँ, अपने नेक्स्ट सेशन में। और नेक्स्ट सेशन में मुझे लगता है कि अब हम पढ़ने वाले हैं इलेक्ट्रोस्कोप के बारे में, कि अभी तक हमने चार्ज और Uncharged Object के ऊपर इतनी बातें कर ली हैं, लेकिन अब फाइनली समय आता है ये जानने का कि भाई एक ऑब्जेक्ट के ऊपर चार्ज है नहीं, ये है या नहीं, इसे हम पता कैसे करें, तो इलेक्ट्रोस्कोप की हेल्प से। तो अगले सेशन में हम बात करेंगे इलेक्ट्रोस्कोप के ऊपर। तब तक आप क्या करेंगे, आप विजिट करिए हमारी ऑफिशियल वेबसाइट Magnet Brains डॉट कॉम। जैसे ही आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट विजिट करोगे आपके सामने आएगा ये वाला पेज जहाँ पे लिखा रहेगा India's number one hundred percent free online education platform. इस पेज को जब आप और स्क्रॉल करोगे तो आपके पास ऑप्शन आएगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज का, जहाँ पे क्लास ट्वेल्थ से लेकर के Kindergarten तक के सभी कोर्सेज होंगे Available. अब सपोज class 8th में आपको class 8 science ही देखनी, तो आप क्या करोगे, class 8 पे क्लिक करोगे, class 8 science पे जाओगे। जैसे आप इस पे जाओगे आपके सामने आ जाएगा ये वाला पेज जहाँ पे लिखा रहेगा class 8 science NCERT by Vibhuti Khare. अब अभी तक हमने जितने भी चैप्टर्स कर लिए हैं, जो भी हम कर रहे हैं, सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स यहाँ पे आपको Available हो जाएंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको फर्स्ट चैप्टर ही देखना है क्रॉप प्रोडक्शन एंड मैनेजमेंट, तो जैसे ही आप इस पर क्लिक या टैप करोगे आपके सामने खुल जाएगा इस चैप्टर का फर्स्ट वाला लेक्चर, फर्स्ट वाला सेशन, इंट्रोडक्शन वाला। तो कुछ इस तरीके से आप सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स यहाँ पे आप देख सकते हो। फ़ायदा ये है वेबसाइट को विजिट करने का कि यहाँ पे आपको सभी चैप्टर्स के सभी लेक्चर्स एकदम प्रॉपरली सीक्वेंस में अरेंज्ड मिल जाते हैं। प्लस यहाँ पे सभी टॉपिक्स ही होते हैं, नोट्स भी Available. So do visit our official website magnetbrains dot com. Till then keep learning with Magnet Brains. Thank you for watching.